तो भी यह स्वागत है को ने व्लोग में as usual हम है रिजनल पार्क में और इस वक्त हम हैं आर्टिस्टिक विलेज आर्टिस्ट विलेज में मतलब यहां पर गहर बने हुए है मतलब घर जय से बने हुए है और वहां पर आर्ट किया हुआ है यहां पर है मुजिकल फांटेन यहां बैठने की बश्टा है मस्त उपर की तरह तरह पर चाहिए अब हम जा रहे हैं चीडिया को खाना खिलाने चीडिया को भी और मचली यह गोगी मचली खाना खिलाएंगे उसके बाद अपना योगा यह देखिए भाइस आप अनमुल का एक नया स्टंट बिंगो अब आ रहा है स्टैल देखिए स्टैल देखिए मजा आएगा मतले इतना लंबी लंगी चलांग वाव बच गया वाव बहुत बड़ी यह साथ अनमुल ने अपना लंबी चला मुका रिकार्ड और अरे अरे वाव भाई एक पार्टी अपनी वार रेनिंग कर रही है अनमुल को इधर ही मजा रहे था हम इधर ही रुके हुए तो यह वाला जो है ना ये देखो यह मुझिकल फावारा वाला जो सिस्टम है ना मतलब यहां बाकाइदा बैटने की जिए के बनी होगी आप बैठ सकते हैं एक दो तीन चार और मस्त वह एक रहें है रहें के आगे जो हौआ रहें है वो सिस्टम और यह जो बक्से एक तो तीन चार इस चार वक्सो में साउंड बॉक्स वगरा रखा हुए जो कि शाम के टाइम पर खुलता तो इसमें क्या वह आवा जाती है और फवारा उस हिसाफ से नीचे उपर नीचे होता रहता है दो मस्त बस्त दो तीन पेड़ हैं जिनको इन्होंने काफी बढ़िया तरीके से बचाया हुआ है आकी मस्त है मतलब शाम को टाइम में यहां आप इंजॉय कर सकते हो बैठ सकते हो अभी सुबे के टाइम में भी यहां बैठा जा सकता है यह कि बैठा हिए तो भाइलो का अभी जो है यह मुजिकल फॉंटन के पास हमने सोचा यार जो चिडिया लोगों के लिए दाना लाये थे चिडिया और क्या बोलते हैं अपना गिलहरी तो मैंने बोला एक काम करते हैं यहां भी बहुत सारी गिलहरिया दीख रहे थे हमको इधर उदर आते जाते इनको कोई खाना नहीं देता तो मैंनल ला अनमोल आपका काम ये है कि उसमें जी दाना है वो सारे पेड के पासपास रखते जाओ तो डेखो भाइसा अब इसका काम यह हो गया है सारे पेड के पास पास लिए यह दाना रखके आएंगे हां पूरा एक इनका काम चल जाएगा। चलो इधना आलशी है व्हाय। हने दो हैं दूसरा नंबर elaborने तो बताव पहले तने लसा खार पहले नमर किसका है बता बता है लुट के वाइए लुट के वाइए अभी उसके आलसी पना थोड़ा से निकल रहा है धीरे धीरे वो दौड़ना चालू कर चुका है पिछले पांच छे दिन से अच्छा खासा दोड़ रहा है कभी साथ किलोमेटर आठ किलोमेटर ऐसा टीकर हो रेड़ी स्टेडी गो डिवारे वारे वाँ अलाकि इसने जीत अनमूल लकी की हुई है लेकिन अनमूल ने भी बहुत मेहनेट की मेरे बच्चे ने बहुत मेहनेट की बढ़ा इससे तो बोलते है इस से कंपटिशन कर रहा है और क्या ठीजिए तुझे है देखो चेहरा इसका हो गया 10-13 एक बार और करेगा चल ठीके नए राउन है सिधा सिधा इसको एक बार इन दोनों को एक बार और मोका दिया जा रहा है वेखार चुकि यह जीच चुका है तो यह विनिंग इस्टार है लेकिन इससे बच्चे की क्लिशन देखो दुगने उमर का है उससे दुगने उमर का है तब भी इतना सा is it उठो चल जा उधर जा उधर अब यह वापिस से अपने मांक पे जा रहे हैं मतलब कॉम्पटिशन के लिए हां इधार आओ इधार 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 और इधार और इधार हां बस ठीक है तुम दोनों गो यह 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 लगाता कर लगाता कर अरे भाइसा फिर से यह जीता है क्योंकि इसने दिमाग लगाया और अलान बोल ने दिमाग नहीं लगाया तेरों को जब उदर से कटते हुए आ रहा है तो तेरों को सीधा आना चाहिए न यह में और अधर को जा क्यों एक दा बरावर के जीता लेकिन विर यह कोई बात निए में इसको दो contexts करें जीत के दिखाएंगे जीत के दिखाएंगे जीत के दिखाएंगे चलो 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 रुगत हौए नहीं को यह दोनों वह आपिश से मुइसे तयारी देखो बाई धंकी देखा तो चलो रेड़ी स्टेड़ी गो अनमोल चीदा तर चीदा दर चीदा दर चीदा सब्सक्राइब इस वार जीत हुई है अन्मोहलगी और लग्की को लगता है पैर में इससे कुछ चुप गया है चलो हम देखते हैं तो भाइया आज का हमारा जो शेशन है शेशन एंड हो गया है हमने भूंदुले का भी देखा है लेकिन वह आपको कल दिखाएंगे हमने थोड़ा बहुत देख लिए पूरा नहीं देखा अच्छे से विडियो बनाएंगे और आज इसका टार्गेट था दस किलोमेटर का इसने मरते करते कर दिया कैसे भी करते गिर बाइसा वो यहां रड़ दो खा जाएंगे है अब आया वहां तक नहीं जा सकते ना इसलिए रहन दो अभी चलो मिलते हैं बाई-बाई